आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solutions पाओ। Download now.
Hello friends, इस क्वेश्चन में क्या गिवन है हमको, in a parallelogram PQRS, आपको एक parallelogram गिवन है PQRS, if angle QRS equals to 2x, angle QRX, QRS आपको गिवन है 2x इक्वल, तो यहाँ पर 2x मैंने रिप्रेजेंट कर रखा है। Angle PQS 4x है अपना, PQX यहाँ पर जो है ये 4x गिवन है, and angle PSQ, PSQ ये भी 4x गिवन है आपको, ठीक है। Find the angles of the parallelogram, आपको parallelogram को चारों एंगल्स बताने हैं, यानी angle P, Q, R and S ये बताने हैं आपको, ठीक है। ये हमको parallelogram गिवन है PQRS। अब देखो, अगर मैं कंसिडर करूं यहाँ पर in triangle PQS, जो मेरा ऊपर ऊपर वाला ट्रायंगल है ये PQS, इसको अगर कंसिडर करूं मैं तो यहाँ पर लिख सकता हूँ angle SPQ plus angle PQS plus angle PSQ, उसकी वैल्यू जाएगी अपनी 180 डिग्री। ये कैसे लिख दिया मैंने, क्योंकि यहाँ पर लगाया मैंने angle sum property, angle sum property, ठीक है, एंगल सम प्रॉपर्टी से, क्योंकि ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम 180 होता है। अब देखो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ एंगल SPQ कितना हो जाएगा, SPQ हो जाएगा मेरा 180 माइनस, अब देखो PQS की वैल्यू हमको पता है 4x है और PSQ भी 4x है, तो 4x प्लस 4x यहाँ पर 8x और यहाँ पर क्या माइनस में 8x हो जाएगा मेरा ये angle PSQ, ये मेरा हो गया 180 माइनस 8x। सो मैंने ऐसे फाइंड आउट कर लिया, जो मेरा ये वाला एंगल आ रहा है वो आ रहा है 180 माइनस 8x के इक्वल, ठीक है। अब हमको parallelogram की प्रॉपर्टी पता है कि parallelogram में अपोजिट एंगल्स इक्वल होते हैं, तो angle P equal to angle R हो जाएगा, ठीक है, वी नो दैट, ठीक है, angle P is equal to angle R, और इसका रीजन क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम लिख लेंगे opposite angles of parallelogram, parallelogram का अपोजिट एंगल्स, ठीक है, angle P equal to angle R हो जाएगा। सो 180 माइनस 8x इक्वल टू हो जाएगा 2x इक्वल यहाँ से। सो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि 180 इज इक्वल टू हो जाएगा ऐसे 10x, 8x इधर के ऐड हो जाएगा, तो x की वैल्यू यहाँ से आ रही है अपनी 18 की इक्वल, x की वैल्यू कितनी आ गई 18 आ गई, ठीक है, x 18 पता लग गया मुझे। अब क्या करता हूँ मैं, अपने एंगल्स निकाल लेता हूँ parallelogram के, PQRS अपने एंगल निकाल। सो मेरे बाकी एंगल्स कितने हो जाएंगे, अब देखो यहाँ पर एंगल आर कितना था, वो 2x था, हम यहाँ पर लिख सकते हैं कि एंगल आर है वो है 2x is equal to, तो यहाँ से वैल्यू कितनी आ गई 2x into eighteen is thirty six हो गया यहाँ से। So angle R is equal to angle P, ये तो हमको पता लगा 36 डिग्रीज है, क्योंकि हमको पता है parallelogram है, एंगल आर और एंगल पी आपस में इक्वल है, अपोजिट एंगल्स parallelogram के इक्वल होते हैं। सो पी एंड आर के लिए तो पता लग गई। अब वैल्यू निकाली हमको यहाँ पर एस एंड एंगल क्यू की। अब ध्यान से देखो यहाँ पर पी क्यू जो है मेरा एस आर के पैरेलल है, क्योंकि हमको पता है parallelogram के अपोजिट साइड पैरेलल होती है, तो पी क्यू और एस आर के पैरेलल है और एस क्यू बीच में ट्रांसवर्सल है, तो मेरा ये वाला एंगल किसके इक्वल हो जाएगा, ये वाले, इस वाले एंगल के, बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स, ठीक है। तो ये मेरा 4x हो जाएगा यहाँ से, या 4x इसके इक्वल हो जाएगा मेरा, क्योंकि अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बन रहे हैं मेरे। ये इसके पैरेलल है और बीच में ट्रांसवर्सल है। इसी तरह से ये 4x equal हो जाएगा इस वाले 4x के मेरे, ठीक है? बाय अल्टरनेट इंटीरियर एंगल यहाँ पर। सो हमको क्या पता लग गया? एंगल एस पूरा और एंगल क्यू पूरा, दोनों eight x eight x equal हो गए और होने भी चाहिए इक्वल क्योंकि क्या ये पैरेललोग्राम्स के अपोजिट एंगल्स है मेरे। तो ऐसे हम बोल सकते हैं कि angle S is equal to angle Q वो हो जाएगा अपना eight x which is eight into eighteen is one forty four degrees तो क्वेश्चन का आंसर कितना आ गया? पी और आर आ गया थर्टी सिक्स डिग्री और एस एन क्यू आ गया one forty four degree okay thank you friend.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।